वही नगर निगम के स्वास्त विभाग के लापरवाही से शिवाजी नगर और संतोशी पारा के रहवासी नरकी जीवन जीने को मजबूर हैं। गंदगी के कारण वार्ड में विभिन बिमारियां फैल रही हैं जिसकी चपेट में अनेक लोग आच चुके हैं। विमारी फैलने के उपरांत निगम प्रशासंद्वारा यहां स्टफाई कार्य कराया जा रहा है। गंदगी के बीच रहने और अशुद्व बेजल का इस्तेमाल करने से लोग बीमारियों की चपेट में आ रहे हैं। ऐसे ही एक पीडित परिवार के सदस्यों ने अपनी प्रतिक्रिया दी। पिलिया उसे हो गया पथरी। अपलेशन हुआ था तिन लाख रुपया लगा है। अब घर के सामने पाई प्लाइन जा रही है। कल्यार सेवत जंजाकरती संगठन के अध्यक्ट सुमन सील ने बीमारियों के लिए नगर निगम प्रशाषन को जिमेदा ठहराया है। जंता का कड़ोरो रुपय खर्च होने के वावजूद बिलाई नगर निगम में सफाई की अववस्ता फैली हुई है। वही दूसीत पानी पीने के चलते आज बिलाई नगर निगम के वाट करमांग 34 सिवाजी नगर तथा बाट नमबर 33 संतोसी पारा के लोग डारियों से गर्शी थे। वही डारियों के चलते आज एक वेक्ति की जान भी चले गई है। उसका सबसे बड़ा कारण पिलाई नगर निगम की जो सफाई की अववस्ता है। जिसके कारण आज से दो-तीन मेहने पहले इसी छेतर में पीलिया जैसे बिमारी से लोग गर्शी थे। जिसकी जानकारी रहने के बावजूद इस तरह का कोई भी ध्यान निराकरन करने के लिए नहीं किया गया है। जिसकी जानने के चलते लोग दूसी पानी को पी रहे हैं और इस तरह की बीमारी से गर्शी थो रहे है। बहराल बीमारियों फैलने के बाद नगर निगम प्रशाशन और स्वास्त अमला हरकत में आया है। साप सफाई के साथ दवाईयों का भी छिड़काव किया जा रहा है। बीमारियों के कारणों के निराकरन को लेकर निगम प्रशाशन को वाड में इस्थाई व्योस्ता किये जाने की जरूरत है। Grand Asian News के लिए संजय दुए है।